नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल historyhub में। आज हम नेट में पूछे गए दो हज़ार बीस के कुछ previous years questions को डिस्कस करेंगे। पहला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ ऑथर्स के नाम हैं, दूसरी साइड आपको नाम दिए हुए हैं जो बुक्स लिखी गई हैं अठारह सौ सत्तावन में उन। तो जॉन विलियम के साहब ने लिखी है a history of the Sepoy war. Edward J Thomson की लिखी हुई है the other side of the medal. S N Sen जो कि इंडियन हिस्टोरियन है, इन्होंने लिखी है अठारह सौ सत्तावन, जो कि एक सरकारी इतिहास है, सरकारी इतिहास है ये, और इनको सरकारी इतिहास अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का लिखने के लिए कहा गया था जब आर सी मजूमदार सर ने इसको लिखने से इनकार कर दिया था, क्योंकि वो इसको एक सिपाही विद्रोह की तरह देखते थे और जो सरकार थी भारत की उस समय वो इसको सिपाही विद्रोह से बढ़ के लिखवाना चाहती थी, तो उन्होंने इसको मना कर दिया था। जॉर्ज मैकमन ने लिखी है the Indian mutiny in the perspective. तो इसका आंसर हो जाएगा फोर थ्री टू वन। और ये मैंने पूरी लिस्ट दे रखी है जिन जिससे पूछा जाता है प्रश्न, अधिकतर प्रश्न आपको इसी लिस्ट में मिल जाएंगे। बहुत ज़्यादा कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि किताबें तो बहुत लिखी गई हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ऊपर, बहुत सारी किताबें मिलेंगी, लेकिन एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने दे दी है यहाँ पे लिस्ट। आप इसको चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इसको नोट डाउन कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। इसमें कुछ फॉरेन ऑथर्स हैं, कुछ हिस्टोरियंस हैं और कुछ इंडियन हिस्टोरियन हैं, जिसमें से मैं आपका ध्यान केंद्रित करना चाहूँगा वी डी सावरकर के ऊपर। वी डी सावरकर ने लिखा है इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस अठारह सौ सत्तावन, और ये उस समय लिखी गई है जिस समय इस पूरे के पूरे क्रांति को सिपाही म्यूटनी नाम देके अंग्रेजी इतिहासकार इसको प्रस्तुत कर रहे थे, और उस समय इस हिस्टोरियोग्राफी को, इस इतिहास लेखन को चैलेंज किया था पहले किसी व्यक्ति ने, तो वी डी सावरकर सर ने किया था। और इन्होंने इसको बोला था कि ये केवल सिपाही विद्रोह ना होकर ये इंडिया का प्रथम इंडिपेंडेंस वॉर है, फर्स्ट इंडिपेंडेंस वॉर इनको बोला था। और आरसी मजूमदार का एक स्टेटमेंट आता है इसी के ऊपर बहुत अच्छा, कि ना तो ये प्रथम था, ना तो ये राष्ट्रीय था, और ना तो ये एक आज़ादी की या स्वतंत्रता संग्राम था। तो इन्होंने लिखी है Sepoy mutiny and revolt of eighteen fifty seven. और आपके लिए इंपॉर्टेंट एक और नाम आता है पी सी जोशी सर का, इन्होंने लिखी है रिबेलियन अठारह सौ सत्तावन। तो इसमें आपको पांच नाम मिल जाएंगे Indian, Shireen Moosvi, S N Sen जो आपको मैं बता चुका हूँ पहले भी, अठारह सौ सत्तावन उन्होंने लिखी है। तो कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चंस, जैसे भी आपने मैच the following देखा था पिछला क्वेश्चन जो कि नेट में पूछा गया टू थाउजेंड ट्वेंटी में, और उसमें आपको तीन फॉरेन ऑथर थे, एक एस एन सेन जो कि इंडियन ऑथर है उनका नाम था, बट कभी वही क्वेश्चंस में आपको केवल सारे इंडियन ऑथर के नाम दे देंगे और एक तरफ बुक दी होंगी, या कभी कभी मिक्स में भी क्वेश्चन आता है, वन लाइनर भी आता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, याद कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित करिए। एक तरफ चित्रकला तकनीक है, दूसरी तरफ उसके अर्थ दिए हैं। खत, हाशिया, तरह, रेखांकन, रेखाचित्र, आरेख, रंगामोजी, रंग मिश्रण, रंगाई और शम्स, अलंकृत शीर्षक। तो आपने पेंटिंग्स जो पोर्ट्रेट देखी होंगी मुगल काल में, वो कुछ इस तरह से पोर्ट्रेट बनाते थे। बड़ा सा एक ऐसा फ्रेम सा रहेगा और उस फ्रेम में इधर मार्जिन बनाएंगे एक, जिसको हम हाशिया बोलते हैं। इस तरह की मार्जिन बनाएंगे, बॉर्डर जिसको हम बोल सकते हैं इंग्लिश में, आप बॉर्डर बोल सकते हैं। आपने आज भी फ्रेम देखे होंगे तो फ्रेम्स में बॉर्डर रहते हैं, बीच में आपकी पिक्चर रहती है यहाँ पे। तो फ्रेम जो होता था, इसमें जो बॉर्डर होता था हाशिया, इसको खत बोला जाता था। ये जो खत था ये इस हाशिए को बोलते थे। इसी तरह से अगर आपको कोई पेंटिंग बनानी है, मान लीजिए आपको किसी का चित्र बनाना है, तो आप पहले उसकी क्या करेंगे, एक आउटलाइन बनाएंगे। जैसे अगर आपको मान लीजिए बी लिखना है बड़ा सा, तो आप इस बी का एक आउटलाइन बनाएंगे इस तरह से, और इसके बाद इसके अंदर कलर करेंगे, तो ये आउटलाइन बन गई। इस आउटलाइन को रेखांकन बोलते थे, इसको हम बोलते थे तरह। इस टेक्निक को बोला जाता था तरह। आपने एक खाका बना दिया, मतलब एक बेस बना दिया, उसके अंदर आप कलरिंग करेंगे। तो अब इसके अंदर जो कलरिंग होगी, इसके अंदर यहाँ पे जो कलरिंग होगी, और जिस कलर को आप मिक्स मिक्स कर रहे हो, मिश्रण कर रहे हो, रंगाई कर रहे हो, इसको बोला जाता था रंगामोजी। तो रंग मिश्रण और रंगाई। शम्स जो है अलंकृत शीर्षक था, यानी कि अगर आपने ये पूरा का पूरा पोर्ट्रेट जो है बनाया हुआ है, अब मान लीजिए शाह अब्बास का चित्र अगर है तो आप इसके ऊपर लिखेंगे शाह अब्बास। शाह अब्बास अगर आपने लिखा, तो इस शाह अब्बास को जो आपने लिखा है इसको किस अलंकृत ढंग से आप लिख सकते हैं, कैलीग्राफी कर सकते हैं। अगर आपको कर्सिव राइटिंग, जैसे आपने देखी होगी कर्सिव राइटिंग लिखी जाती है, जैसे इस तरह से लिखना है, तो इसको अलंकृत करना बोलते थे। अलंकृत शीर्षक शम्स बोला जाता था। तो आपका ऑप्शन बन जाएगा option number D, one two three four. Next question है, निम्नलिखित में से कौन जैन भिक्षुणी बनने वाली पहली महिला थी? चंदना, खेमा, सुजाता या त्रिशला। तो इसका आंसर देने से पहले दोस्तों मैं कुछ डिस्कस करना चाहूंगा यहाँ पे। आपको पता होगा लिच्छवी किंग चेटक के विषय में। चेटक जो कि कौन है, लिच्छवी नरेश हैं, लिच्छवी नरेश चेटक। इनकी चार पुत्रियां थी। सबसे पहले नाम आता है चेलना का, चेलना, जिनका विवाह इन्होंने किसके साथ किया, बिंबिसार के साथ किया। बिंबिसार मगध का राजा बिंबिसार, उसके साथ चेलना का विवाह करते हैं। सेकंड नंबर पे आती हैं पद्मावती, पद्मावती, इनका विवाह करते हैं दधिवाहन के साथ। दधिवाहन जो कि कहाँ के राजा हैं, चंपा के, चंपा नरेश दधिवाहन। तीसरी है मृगावती, मृगावती, इनका विवाह किया जाता है कौशाम्बी के राजा, कौशाम्बी के राजा शतनीक से। और चौथे नंबर पे आती हैं शिवा, इनका विवाह किया जाता है चंड प्रद्योत जो कि अवंती के शासक हैं। चंड प्रद्योत कहाँ के शासक हैं? अवंती के। तो इस तरह से ये अपनी चार पुत्रियों का विवाह करते हैं बड़े बड़े शासकों के साथ। और जो दूसरे नंबर पे जो पद्मावती और दधिवाहन है, इनकी एक पुत्र हो, पुत्री होती है जिसका नाम है चंदना। और ये चंदना ही पहली जैन भिक्षुणी बनती है। और खेमा, जैसे आपको पता है, बिंबिसार की दूसरी जो पत्नी है उसका नाम है खेमा। और सुजाता आपको पता है ये बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। कैसे रिलेटेड है ये आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। बौद्ध धर्म के साथ, बुद्धिस्ट के साथ कैसे रिलेटेड है? एक्चुअली बुद्धिस्ट तो नहीं कहूँगा मैं, कहूँगा बल्कि गौतम बुद्ध के साथ कैसे रिलेटेड है ये आप मुझे बताइए। और त्रिशला आपको पता है महावीर स्वामी की माता का नाम है त्रिशला, महावीर मदर। और ये त्रिशला भी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कौन है? ये चेटक की सिस्टर है, चेटक की बहन है। तो आप इस पूरे स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा जानकारी दी हुई है कि कौन किससे कैसे रिलेटेड है। तो आपको पता है त्रिशला जो है वो चेटक की बहन है। चेटक की फिर चार पुत्रियां हैं, उन चार पुत्री में से एक पुत्री दधिवाहन चंपा नरेश के साथ उसका विवाह होता है, उससे एक पुत्री उत्पन्न होती है जिसका नाम है चंदना, जो कि जाके बन जाती है जैन भिक्षुणी। और इस तरह से देखा जाए तो महावीर स्वामी के साथ उनका एक रिलेशन भी है, मामा और भांजी का रिलेशन है। आप अगर इसको थोड़ा सा सोच पाएंगे तो आप उस नतीजे तक जरूर पहुंचेंगे। चौथा प्रश्न है, कीमती पत्थरों को तराशने की गति को बढ़ाने के लिए बेल्ट ड्राइव के इस्तेमाल की जानकारी सबसे पहले किस यात्री के विवरण में मिलती है? तो बेल्ट ड्राइव ये जो है <clears throat> ये एक उपकरण है, ये एक तरह का इक्विपमेंट है, इक्विपमेंट है जो कि ये जो क्वेश्चन आया है ये आया आपका मेडिवल हिस्ट्री से। और आपको जो ऑप्शन दिख रहे होंगे इसमें आपको पता है ये सारे के सारे जितने हैं ये सब मुगल काल के ट्रैवलर्स हैं। मैंने मुगल ट्रैवलर्स पढ़ाए हैं, दो पार्ट में उसको कवर किया था, उसमें बर्नियर, मनुची, पीटर मुंडी, ट्रेवर्नियर सबके नाम दिए थे मैंने। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि जो ट्रेवर्नियर था ये एक जौहरी था और ये छः बार भारत आता है, सिक्स टाइम्स ये विजिट करता है इंडिया की। और ये पेशे से क्या है? ये है पेशे से जौहरी। तो यदि आपको इसका आंसर ना भी पता हो और अगर आपको ये पता है कि ये जौहरी है तो बात किसकी कर रहा है? पत्थरों को तराशने की बात कर रहा है। तो कीमती पत्थरों को कौन तराशेगा? जौहरी तराशेगा, जाहिर सी बात है। तो ट्रेवर्नियर और फ्रायर इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ चौदह तक भारतीय पैदल सेना के तीन चौथाई सिपाही यानी कि third fourth of all total जितने होंगे उसमें से तीन चौथाई जो सिपाही हैं वो निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से थे? बंगाल, बिहार और अवध, मद्रास, बॉम्बे और बंगाल, पंजाब, नेपाल और उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत, पंजाब, सिंध और राजपुताना।
तो आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें जो सिपाही थे वो सबसे ज़्यादा अवध से थे। तो अब आगे चल के अवध से तो भर्ती नहीं करेंगे क्योंकि उनको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में पता है अंग्रेजों को, भाई अवध से बहुत सारे सिपाही थे और उन्होंने विद्रोह कर दिया था, तो वहाँ से भर्ती नहीं होगी। तो ये जो भर्ती होती है आगे चल के, अब क्योंकि आपको ये भी पता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो सिख थे और जो गोरखा थे वो तटस्थ थे, उन्होंने साथ नहीं दिया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उन्होंने सिपाहियों का साथ नहीं दिया था। तो आगे चल के इन्होंने पंजाब, नेपाल और उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत से भर्ती करना ज़्यादा से ज़्यादा शुरू कर दिया था। छठा प्रश्न है दाग प्रथा के ऊपर, मुगल काल से संबंधित है, मनसबदारों के ऊपर। और ये जो प्रश्न है इसका आंसर कोड में देना है। इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं नेट के एग्जाम में बहुत ज़्यादा, क्योंकि एक ही प्रश्न में चार प्रश्न बन गए हैं इसमें। अब्दुल हमीद लाहौरी लिखता है कि साम्राज्य का यह नियम था कि जिन मनसबदारों के पास हिंदुस्तान के किसी भी प्रांत में यदि जागीरें थीं, चाहे वे साम्राज्य में कहीं भी नियुक्त हों, उन्हें अपने सवार ओहदे के एक तिहाई के बराबर घुड़सवारों को पहचान के लिए लाना होता था, यानी कि मस्टर के लिए लेके आना होता था। अपने जो जितने भी उनके सवार का जो ओहदा है, आपको पता है जैसे मनसबदारी में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, एक है ज़ात और दूसरा है सवार। तो ज़ात जो है ये बताती है उसका रैंक, उसकी क्या हैसियत है, क्या उसकी हायरार्की के ऊपर, मतलब अगर आप ऊपर से नीचे तक शुरू करें तो हायरार्की में उसकी क्या रैंक है, क्या हैसियत है। और जो सवार है ये बताता है कितने घोड़े लेके आने हैं, कितने हॉर्सेज उसको कैरी करने हैं। तो उसकी जो सवार रैंक है, जो सवार उसका जो ओहदा है, उसके हिसाब से उसको एक तिहाई लेके आना है घुड़सवार मस्टर के लिए, ऐसा बताता हमीद लाहौरी। अगर वो मनसबदार को जागीर दी हुई चाहे साम्राज्य में कहीं पे भी नियुक्त हो, तो उसको एक तिहाई लेके आना है। यदि वे बल्क और बदख्शां में नियुक्त होते थे तो उन्हें सवार ओहदे के पांचवें हिस्से के बराबर लाना होता था। बल्क और बदख्शां से संबंधित ये नियम बाद में पूरे काबुल प्रांत में नियुक्त मनसबदारों पर लगाया जाने लगा। औरंगजेब के काल के उत्तरार्ध में लिखे गए खुलासन उस सियाक में इन नियमों की पुष्टि मिलती है। तो ये जो नियम था, ये सही बात है कि कितने लेके आने हैं। ये जो बल्क और बदख्शां था, यहाँ पे बोला गया था कि आप एक बटा पांचवा हिस्सा ही ले आइए, उतना ही काफ़ी है, क्योंकि ये जो एरिया था, जो क्षेत्र था, वो साम्राज्य के उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत थे। तो यहाँ से जो कंडीशंस थी वो बहुत ज़्यादा ही हॉस्टाइल थी, कंडीशंस बहुत ही ख़राब थी। तो वहाँ पे बोला गया था कि एक बटे पाँच लेके आइए। जो पहला स्टेटमेंट है वो अपने आप गलत हो जाता है। अगर हम एक बटे पाँच, क्योंकि वो भी साम्राज्य का हिस्सा है, तो एक तिहाई की तो बात ही नहीं होती। बाकी के दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो इस तरह से हमारा आंसर बन जाएगा option number D, B, C और डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। एक तरफ जो नाम दिए हुए हैं अमीर कोही, अमीर आखुर, ये सारे अधिकारियों के नाम हैं, ऑफिसर्स हैं, किस टाइम के हैं ये आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। हालांकि कमेंट सेक्शन में क्या मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसको मैं थोड़ा सा इसकी व्याख्या करूंगा। अमीर कोही, अमीर कोही जो है कृषि विभाग का अधिकारी है और ये कोही डिपार्टमेंट जो है ये शुरू करता है मोहम्मद बिन तुगलक। तो हम बात कर रहे हैं सल्तनत काल की, दिल्ली सल्तनत। ये क्वेश्चन दिल्ली सल्तनत के एडमिनिस्ट्रेशन से है।
और दिल्ली सल्तनत मैंने आपको बहुत विस्तार से पढ़ाया हुआ है। अमीर आखुर जो कि शाही अस्तबल का अधिकारी था, शाही अस्तबल यानी कि घोड़ों की बात हो रही है। और अमीर आखुर का जो पद है ये बहुत ही चर्चा का विषय बनता है किसके टाइम पे? रजिया के टाइम पे, क्योंकि रजिया जो है यहाँ पे एक गैर तुर्क को बिठा देती है अमीर आखुर बना के, जिसका नाम क्या है? याकूब। तो ये चर्चा का विषय बन जाता है। अमीर आखुर घोड़ों की कमान अधिकारी। बरीद, बरीद जो है ये बनता है आपका खुफिया अधिकारी, जो गुप्तचर होते हैं। गुप्तचर व्यवस्था जो है जो आपकी बलबन ने शुरू की थी, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। कौन सा विभाग किसने शुरू किया ये भी इंपॉर्टेंट है, बलबन ने शुरू किया था। दबीर जो है ये सचिव को बोलते थे। तो इस तरह से हमारा जो ऑप्शन बनेगा वो बनेगा तीन चार एक दो, यानी option D. Next question assertion reason के ऊपर है। ऐसा माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के दजला फरात नदी घाटी के लोगों के साथ व्यापारिक संबंध थे। कारण में दिया है ऐसा कोई पुरातात्विक साक्ष्य नहीं है जो मेसोपोटामिया के साथ व्यापारिक संबंधों की परिकल्पना की पुष्टि करता हो। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना जरूरी है कि दजला फरात नदी घाटी किसकी बात कर रहा है। ये बात कर रहा है इराक की, इराक जिसका पुराना नाम है मेसोपोटामिया। तो बात तो उसी क्षेत्र की हो रही है, लेकिन आप देखिए असर्शन जो है ये एकदम सही है। व्यापारिक संबंध थे उनके, सी ट्रेड हुआ करते थे। और इसकी हमें जानकारी कैसे मिलती है, हम कैसे इस नतीजे पे पहुंचे कि इनके जो है ये व्यापारिक संबंध थे, क्योंकि हमको वहां पे सील्स मिली हैं हड़प्पा की, मेसोपोटामिया में बस्ती मिली है, और वहां की जो सील्स हैं वो हमको यहाँ इंडिया में भी मिलती हैं। तो ये जो सील्स हैं ये क्या हैं? ये एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है, यानी कि पुरातात्विक साक्ष्य हैं। तो अगर जो आपका कारण है ये कह रहा है ऐसा कोई पुरातात्विक साक्ष्य नहीं है, तो ये बात गलत है, क्योंकि पुरातात्विक साक्ष्य तो हैं। तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए सही है किंतु आर गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अब यहीं पे इस क्वेश्चन में आप अगर ये समझिए कि अगर ऐसा दिया होता कि ऐसे पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं जो मेसोपोटामिया के साथ व्यापारिक संबंधों की परिकल्पना की पुष्टि करते हैं, तो आपका आंसर क्या होता? तो आपको सिंपल सा ये देखना है कि जो स्टेटमेंट है और जो कारण है वो दोनों सही हैं, और जो कारण है क्या वो स्टेटमेंट को जस्टिफाई कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। क्यों? क्योंकि स्टेटमेंट आपका कह रहा है कि उनके व्यापारिक संबंध थे, और कारण कह रहा है कि इसके हमको सबूत इसलिए मिलते हैं, इसके साक्ष्य हमको पुरातात्विक मिलते हैं, इसलिए हम ये सिद्ध कर सकते हैं कि व्यापारिक संबंध थे। तो उस केस में हमारा आंसर हो जाता option number A. Ninth question है, निम्नलिखित में से किसने गुप्त संवत गुप्त संवत के प्रारंभ के निर्धारण के संबंध में महत्वपूर्ण सूचना दी है? फाहियान, हुएनसांग, अल मसूदी, अल बरूनी। दोस्तों ये जो सूचना दी है गुप्त संवत क्या है, सबसे पहले तो आप ये जानिए तीन सौ उन्नीस एडी, तीन सौ उन्नीस ईस्वी से शुरू होता है गुप्त संवत। हालांकि जो गुप्त डायनेस्टी है उसके फाउंडर कौन है? वो हैं श्रीगुप्त। श्रीगुप्त हैं गुप्त डायनेस्टी के फाउंडर। लेकिन ये जो तीन सौ उन्नीस एडी है ये कालक्रम माना जाता है चंद्रगुप्त का।
चंद्रगुप्त प्रथम। तो आपसे यदि ये पूछें कि गुप्त संवत शुरू होता है किस रूलर के समय में, तो चंद्रगुप्त प्रथम का जो गद्दी पे जब वो बैठता है तीन सौ उन्नीस एडी, तीन सौ उन्नीस ईस्वी, वहां से गुप्त संवत की शुरुआत मानी जाती है। और इसका विवरण हमको देता है अलबरूनी। इसका जो काल निर्धारण है वो करता है अलबरूनी, जिसने लिखी है किताबुल हिंद, जिसको हम तारीख हिंद भी बोलते हैं, जिसको हम ग्यारहवीं सदी का भारत का आईना भी बोलते हैं। दसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन का उद्देश्य इन शब्दों में व्यापक किया व्यक्त किया कि संयुक्त बंगाल एक शक्ति है, विभाजित बंगाल अलग अलग दिशाओं में जाएगा? Lord Curzon, Lord Morley, Alexander Mackenzie या एच एच रिस्ले। दोस्तों अगर आपने पुस्तक पढ़ी होगी India struggle for independence Bipin Chandra की, बिपिन चंद्रा की बिपिन चंद्रा सर की अगर आपने पुस्तक पढ़ी है इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, तो उसमें सिंपल ये एक लाइन दी हुई है, एक कोटेशन दिया हुआ है जो कि कहा है एच एच रिस्ले ने। और लॉर्ड कर्जन के समय बंगाल विभाजन होता है उन्नीस सौ पाँच, डेट है सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच, इस दिन इसकी घोषणा, इसको कार्यान्वित कर दिया जाता है। और इसके बाद फिर स्वदेशी आंदोलन हम देखते हैं, और बल्कि इससे पहले जब बंगाल का विभाजन हो रहा होता है उस समय रविंद्रनाथ टैगोर सर का रविंद्रनाथ टैगोर सर का भी रोल है। और यहाँ पे राखी बंधन, राखी बंधन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन किया जाएगा कि राखी बंधन का संबंध किस घटना के साथ है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में किस घटना के साथ है, तो आप बोल सकते हैं ये स्वदेशी आंदोलन या फिर जो बंगाल विभाजन है उसके साथ है। क्यों राखी बंधन करते हैं? क्योंकि यहाँ पे इनको शो करना है हिंदू मुस्लिम यूनिटी, क्योंकि जो बंगाल का विभाजन करते हैं अंग्रेज लॉर्ड कर्जन, तो एक्सप्लेनेशन ये देते हैं कि बंगाल हम इसलिए विभाजित कर रहे हैं क्योंकि बहुत बड़ा क्षेत्र है और इसको प्रशासन कर पाना बहुत ही कठिन हो रहा है। जबकि असल बात तो ये थी कि इन्होंने बंगाल का विभाजन इसलिए किया कि हिंदू और मुस्लिम में विभाजन हो सके, क्योंकि जो बंगाल का जो विभाजन किया उसका भौगोलिक क्षेत्र इस तरह से बांटा कि उसको पूर्व में और उत्तर में किया गया, सॉरी पूर्व और पश्चिम में किया गया। पश्चिम का जो क्षेत्र था वहाँ हिंदू बहुलता थी और जो पूर्व का क्षेत्र था वहाँ पे मुस्लिम बहुलता थी। ग्यारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन किसान नेताओं ने भारत के विभिन्न क्षेत्रों के किसानों के बीच संगठनात्मक कार्य आरंभ किया ताकि वे ब्रिटिश सरकार से अपनी शिकायतें कह सकें? कुंवर जी मेहता, ईशान चंद्र राय, भास्कर जाधव, शशिपद बनर्जी और द्वारकानाथ गांगुली। तो क्वेश्चन देखने में आप लोगों को बहुत टफ लग रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा अगर आप सोचो तो भास्कर जाधव, शशिपद बनर्जी और द्वारकानाथ गांगुली ये तीनों के तीनों जुड़े हुए हैं सामाजिक सुधारों से, सोशल रिफॉर्म से। किसान आंदोलनों से केवल ये दो लोग जुड़े हैं, कुंवर जी मेहता, ईशान चंद्र राय। जो कुंवर जी मेहता हैं ये हैं गुजरात से, और ईशान चंद्र राय बंगाल में। तो कुंवर जी मेहता के कहने पे ही उन्नीस सौ बीस में जो सरदार पटेल थे उन्होंने यहाँ पे बारडोली में आंदोलन किया था और बारडोली में आंदोलन करने के लिए उनको कुंवर जी मेहता ने ही आमंत्रित किया था। तो एक महत्वपूर्ण फैक्ट है, क्वेश्चन यहाँ से भी घुमा के पूछा जा सकता है। और दूसरा, इन्होंने एक मंडल की भी स्थापना की थी कुंवर जी मेहता ने, जिसका नाम है पाटीदार पाटीदार किसान मंडल। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। और ये ईशान चंद्र राय जुड़े थे पाबना विद्रोह से। पाबना विद्रोह जो कि बंगाल के यूसुफ शाही जिले में हुआ था, यूसुफ शाही जिला, यूसुफ शाही परगना बोलेंगे, जिला तो नहीं, यूसुफ शाही परगने में हुआ था, जो आधुनिक, अगर हम आधुनिक काल की बात करें तो ये बांग्लादेश में है, बांग्लादेश में पड़ता है ये। और इस समय एक वाक्य, एक नारा बहुत ही प्रसिद्ध हुआ था जिसकी मैंने बात की थी जब हमने किसान आंदोलन पढ़ा था, उन्नीसवीं सदी का किसान आंदोलन मैंने पढ़ाया हुआ है अपने चैनल पे। तो उसमें एक नारा था कि जो रैयत होते हैं वो कहते हैं कि हम केवल और केवल महारानी के रैयत होना चाहते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक फैक्ट है। दूसरा बात करें अगर शचीपत बनर्जी की, तो ये जुड़े हैं ब्रह्म समाज से। क्वेश्चन पूछा जाता है कि शशीपद बनर्जी कौन से समाज से जुड़े हैं, या कोड में आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे। भास्कर जाधव ये भी सोशल रिफॉर्मर थे। और द्वारिकानाथ गांगुली की अगर हम बात करें तो द्वारिकानाथ गांगुली जो थे, बल्कि द्वारिकानाथ गांगुली नहीं, भास्कर जाधव जो थे ये प्रभावित थे किससे? ये प्रभावित थे ज्योतिबा फूले थे। और ज्योतिबा फूले से प्रभावित होकर इन्होंने ब्राह्मण विरोधी एक कांग्रेस की भी स्थापना की थी। तो ये थोड़े से फैक्ट हैं इससे जुड़े हुए, क्योंकि क्वेश्चंस के अंदर से ही क्वेश्चंस निकलते हैं। अगर आप नेट की जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सारे के सारे ऑप्शंस को बहुत गहनता से पढ़ना चाहिए। अगर पीवाईक्यूज से आप रिवीजन करना चाहते हैं तो उसका यही एक बेस्ट तरीका है, जितने भी ऑप्शंस दिए हुए हैं उनके बारे में आप जितनी जानकारी हो सके उतनी एकत्र कर लें। अगला क्वेश्चन है, निजाम शाही राज्य के मलिक अंबर ने कृषि और राजस्व ढांचे में क्रांतिकारी बदलाव किए। इस संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान सही है? फिर से कोड में ऑप्शन है। मलिक अंबर ने भू राजस्व संग्रहण उगाही को ठेके पे देने की प्रथा समाप्त की। उसने भू क्षेत्र का आकलन सरसरी निगाह यानी नजर पाहनी द्वारा करने की शुरुआत की। नजर पाहनी के अंतर्गत जमीन को बागात और नाबूद में बांटा जाता है। भू राजस्व की अधिकतम दर भूमि की उर्वरा शक्ति के आधार पर उपज का एक चौथाई से दो तिहाई हिस्सा हुआ करती थी। तो ये मलिक अंबर ने जो भू राजस्व नीति जो अपनाई थी, ये टोडरमल के किए हुए जितने भी सुधार थे, टोडरमल के जितने भी भू राजस्व के सुधार थे गुजरात में उसने जो किए थे, वही मलिक अंबर ने दक्कन में उसका प्रयोग किया था।
और ठेके पे देने की जो प्रथा थी वो उसने समाप्त कर दी थी, जिसको इजारेदारी भी बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग बोलते हैं, वो उसने समाप्त कर दी थी। नज़र पहनी की शुरुआत की, ये सही है। तीसरा स्टेटमेंट रॉन्ग है, नाबूद और बागात में नज़र पानी के अंतर्गत ज़मीन को नहीं बांटा जाता था। भू राजस्व की अधिकतम दर उर्वरा शक्ति के आधार पर, क्योंकि आकलन किया ही इसीलिए गया था कि उर्वरा शक्ति के आधार पर उसकी उपज का एक चौथाई से दो तिहाई हिस्से तक उसकी भू राजस्व को निर्धारित किया जा सके। तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, केवल ए, बी और डी। थर्टींथ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शहजादे या अमीर के पुस्तकालय में सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध में मुगल शैली में शाहनामा की सचित्र प्रति तैयार कराई गई? शहजादा मुराद, शहजादा खुर्रम, ख्वाजा अब्दुल माजिद आसफ खान, अब्दुल रहीम खाने खाना। तो अब्दुल रहीम खाने खाना के पुस्तकालय में इसको कराया गया था। अब्दुल रहीम खाने खाना जो है वो बैराम खान का पुत्र था, जिसको अकबर ने गोद ले लिया था, क्योंकि जब बैराम खान की मृत्यु हो जाती है तो उसकी जो विधवा होती है उससे अकबर निकाह कर लेता है और अब्दुल रहीम खाने खाना को अपने बेटे की तरह उसका लालन पालन करता है। अब ये जो अब्दुल रहीम खाने खाना आपको नाम दिख रहा है, तो आप केवल इस नाम पे ध्यान दीजिए, रहीम। और आपने नाम सुना होगा हिंदी काव्य में, रहीम के दोहे आपने सुने होंगे, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़े छटकाए, ऐसे करके इन्होंने बहुत सारे दोहे लिखे हैं। रहीम के दोहे से बहुत प्रसिद्ध होते हैं। खाने खाना जो है ये इनकी उपाधि है, जन्म इनका होता है लाहौर। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? एक आंदोलन के रूप में उन विभिन्न राजनीतिक झुकावों, विचारधाराओं और सामाजिक समूहों को सम्मिलित किया जब तक ये प्रजातांत्रिक और धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद के प्रति प्रतिबद्ध थे। आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने जन आंदोलन को संगठित नहीं किया, परंतु उन्होंने उत्पीड़कों के विरुद्ध वैचारिक संघर्ष चलाया। आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने प्रेस वाक स्वतंत्रता के प्रत्येक उल्लंघन के विरुद्ध संघर्ष किया। उन्होंने न्यायिक और कार्यकारी शक्तियों के पृथक्कीकरण के लिए संघर्ष किया और नस्ली भेदभाव के विरुद्ध लड़ाई लड़ी। तो एक एक करके देख लेते हैं। पहला जो स्टेटमेंट है वो एकदम सही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी अट्ठाईस दिसंबर को होती है और जितने भी राजनीतिक झुकाव और विचारधाराएं थी, सामाजिक समूहों को सम्मिलित किया जाता था और तब तक सम्मिलित करेंगे जब तक वो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्रवाद के लिए प्रतिबद्ध हैं। अगर वो धर्मनिरपेक्ष नहीं है, राष्ट्रवाद नहीं है, तो फिर उनको सम्मिलित नहीं किया जाएगा। सेकंड वाला स्टेटमेंट देख लें, थोड़ा सा आप लोगों को शायद इसमें कष्ट हो सकता है, बाकी तो सारे नॉर्मल हैं। आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने जन आंदोलन को संगठित नहीं किया, तो आपको लग रहा होगा कि शायद ये गलत है, लेकिन ये एकदम सही बात है। आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने जन आंदोलन संगठित नहीं किया था। जन आंदोलन संगठित होता है बीसवीं सदी के शुरुआत के बाद, यानी कि जब हम देखते हैं स्वदेशी, सबसे पहला आंदोलन जन आंदोलन स्वदेशी देखने को मिलता है। इनफैक्ट स्वदेशी भी बहुत बड़ा जन आंदोलन नहीं था। सबसे बड़ा जन आंदोलन हम देखते हैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, यानी कि असहयोग आंदोलन।
जो असहयोग आंदोलन है वो सबसे बड़ा जन आंदोलन था और इस तरह से हम देखें तो आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने जन आंदोलन को संगठित नहीं किया था। स्टार्टिंग में उनका केवल उद्देश्य ये था कि किसी तरह से पॉलिटिकल अवेकनेस लाई जाए, जो राजनीतिक जागरूकता है उसको किस तरह से पैदा किया जाए। फिर आरंभिक राष्ट्रवादी नेताओं ने प्रेस वाक स्वतंत्रता के प्रत्येक उल्लंघन के विरुद्ध संघर्ष किया, एकदम सही बात है। और मैंने आपको इस चीज़ के ऊपर डिस्कशन किया है, हमने एक लेक्चर लिया था, आपको याद होगा कि भारतीय राष्ट्रीय जो आंदोलन है, जो राष्ट्रीय आंदोलन है, उसमें प्रेस की क्या भूमिका थी। तो उसमें हमने बात की थी सुरेंद्रनाथ बनर्जी की, हमने बात की थी बाल गंगाधर तिलक की, जो आरंभिक नेता थे, राष्ट्रवादी नेता थे, और उन्होंने प्रेस की स्वतंत्रता के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें की हैं, बहुत उन्होंने संघर्ष किया है। और लास्ट वाला स्टेटमेंट भी एकदम सही है, न्यायिक और कार्यकारी यानी कि जो एग्जीक्यूटिव और जो जुडिशरी है उसकी जो पावर्स थी उनको सेपरेट करना चाहते थे, संघर्ष इसी के ऊपर चल रहा था स्टार्टिंग में। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा option number one A B C D. Next question, Gupta सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय को किस या किन अन्य नाम, ये गलती से टाइप हो गया है, अन्य नाम या नामों से जाना जाता था? देवगुप्त, देवराज, देवपुत्र या देवव्रत। इसका आंसर तो दोस्तों मैं आपको बता दे रहा हूँ, देवगुप्त है और देवराज है, दोनों चीजें हैं। अब आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, देवपुत्र जो है ये कौन से शासक इस उपाधि को धारण करते थे, देवपुत्र? तो इसका ऑप्शन तो हो जाएगा option number two. Next question, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सूफी संतों की जीवांत वृतांत दिया गया है और जिसके रचयिता ने उसे जहांगीर को भेंट किया था? तो ये जहांगीर के काल में लिखा था अब्दुल हक दहलवी ने, अखबार उल अखयार। किसने लिखा था? अब्दुल हक दहलवी, अब्दुल हक दहलवी ने लिखा था। और ये जो अब्दुल हक दहलवी थे ये कौन से सिलसिले से थे? जैसे आपको पता है कि बहुत सारे सिलसिले होते थे सूफिज्म में, तो कादरी सिलसिले से थे अब्दुल हक दहलवी, और कादरी सिलसिले से अब्दुल हक दहलवी थे। और इन्होंने एक और रचना की है, एक और ग्रंथ की रचना की जिसका नाम है नूरिया ए सुल्तानिया। तो नूरिया ए सुल्तानिया है किस चीज़ की, ये आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, नूरिया ए सुल्तानिया। और ये इन्होंने जहांगीर के कहने पे लिखी थी, और ये किस संप्रदाय के सिद्धांतों को प्रतिपादित करती है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा जारी सांकेतिक मुद्रा के संबंध में कौन सा कथन सही है? बर्नी के अनुसार इन सांकेतिक सिक्कों के लिए जो धातु इस्तेमाल की गई वह तांबा थी। फरिश्ता का कहना है ये कांस्य या पीतल था। दूसरे सिक्कों में अरबी में लिखा था जबकि इन सांकेतिक सिक्कों पर फारसी में लिखा था। सांकेतिक सिक्कों पर लिखी इबारत को स्पष्ट और पठनीय बनाने पर कोई ध्यान नहीं दिया गया।
तो बर्नी जो कि सरकारी इतिहास लिखता है, बहुत सारी किताबें इसने लिखी हैं बर्नी ने। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए जो इसने किताब लिखी है फिरोज शाह तुगलक के लिए, तो वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण किताब है। और सांकेतिक सिक्कों की जो बात होती है किसके समय, मोहम्मद बिन तुगलक के समय में है। तांबा बताता है ये धातु, सही बात है। फरिश्ता जो कि लिखी है जिसने गुलशन इब्राहिमी, और ये बहमनी शासकों के अंतर्गत इसने लिखी है, तो इसमें इसने कांस्य या पीतल बताया है। और दूसरे सिक्कों पर अरबी में लिखा था, जबकि इन सांकेतिक मुद्राओं पर फारसी में लिखा था, ये भी एकदम सही है। लेकिन जो चौथा स्टेटमेंट है ये सही नहीं है। अब आप सोचिए मोहम्मद बिन तुगलक जैसा शासक जो कि हर चीज़ को सोच समझ के करता है, तो क्या अपनी जो सांकेतिक मुद्रा है इस तरह की बनाएगा कि उसमें पठनीय बनाने के लिए इबारत लिखी जाए और वो पठनीय भी ना बने और पढ़ते पढ़ने योग्य भी ना बने, स्पष्ट ना हो, तो ऐसा तो नहीं करेगा। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ए, बी और सी। निम्नलिखित स्मारकों को आरंभिक काल में उनके ऐतिहासिक कालानुक्रम में रखें। चश्मा नूर अजमेर, बीबी का मकबरा औरंगाबाद, एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा, बेगम शाही मस्जिद लाहौर। अब ये देखने में आपको थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा अगर आप ध्यान से पढ़ें तो आपको एक औरंगाबाद में बीबी का मकबरा दिख रहा है, जिसकी बना है किसके समय में, औरंगजेब के समय में। और बाकी तीनों इमारतें जो हैं, चश्मा नूर अजमेर में, एतमादुद्दौला का मकबरा आगरा में और बेगम शाही मस्जिद लाहौर में, ये तीनों की तीनों बनती हैं जहांगीर के समय में। तो अगर आपको कालक्रम ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे याद कर लीजिए कि कौन शासक पहले आया, जहांगीर पहले आया है तो औरंगजेब बाद में आया। सबसे आखिरी में औरंगजेब की इमारत आएगी, यानी कि बी ऑप्शन सबसे आखिरी में आना चाहिए, जो कि आपके ऑप्शन नंबर सी में है। अब हम देख लेते हैं एक करके। चश्मा नूर जो है ये आपका सोलह सौ ग्यारह, एतमादुद्दौला का मकबरा बनता है सोलह सौ बाईस से सोलह सौ अट्ठाईस और बेगम शाही मस्जिद बनती है सोलह सौ चौदह। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा, सॉरी ये जो चश्मा नूर है ये भी सोलह सौ चौदह तक बनता है। तो इन दोनों के बीच में थोड़ा सा विवाद है कि कौन पहले बनी, कंप्लीट हुई। हालांकि आयोग ने इसका उत्तर डी माना है और इसके अलावा और कोई बनता भी नहीं, क्योंकि ऑप्शन बी जो है वो लास्ट में केवल ऑप्शन थ्री थ्री में ही दिया हुआ है। निम्नलिखित सैयद सुल्तानों को कालक्रम में रखें। अलाउद्दीन आलम शाह, मुबारक शाह द्वितीय, खिज्र खान, मुबारक शाह चतुर्थ, सॉरी मोहम्मद शाह चतुर्थ। तो ये कालक्रम पूछे जाते हैं, क्रोनोलॉजी पूछी जाती है सैयद सुल्तानों की, और आपसे लोधी सुल्तानों की तो नहीं पूछेगा, सबको पता है, इजी सा है। आखिरी में इब्राहिम लोधी है, फिर आ, सबको पता है बहलोल लोधी से शुरू होता है। तो आपसे कालक्रम कहाँ कहाँ से पूछेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ। आपसे गुजरात के शासकों के क्रोनोलॉजी पूछी जाएगी, आपसे मालवा के शासकों की क्रोनोलॉजी पूछी जाएगी, आपसे कश्मीर के शासकों की क्रोनोलॉजी पूछी जाएगी, आपसे उड़ीसा के शासकों की क्रोनोलॉजी पूछी जाएगी और आपसे बंगाल के शासकों की क्रोनोलॉजी पूछी जाएगी। तो ये कालक्रम आपसे पूछे जाएंगे। आप इसको अगर याद कर लें तो इसके अलावा बाहर जल्दी क्वेश्चन आते नहीं हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए खिज्र खान। खिज्र खान कौन है? फाउंडर है सैयद डायनेस्टी का।
और ये कोई भी पदवी नहीं रहता, अपने आप को रैयत आला बताता है। रैयत आला मतलब ये अपने आप को तैमूर का ही गवर्नर एक तरह से बस स्थापित करके रखता है, अपने आप को कोई इंडिपेंडेंट रूलर नहीं बनाता, ना अपने नाम से सिक्के सिक्के जारी करता है। और ये जो सिक्के जारी करता है ये या तो तैमूर के नाम पे करता है या फिर उसका बेटा जो है शाहरुख उसके नाम पे करता है। इसके बाद आता है आपका मुबारक शाह द्वितीय, मुबारक शाह द्वितीय के बाद मोहम्मद शाह फोर्थ और अलाउद्दीन आलम शाह आखिरी में आता है। तो अलाउद्दीन आलम शाह आखिरी में आ जाएगा। स्टार्टिंग आप कर देंगे सी से, सी बी डी ए इसका आंसर हो जाएगा। अल बरूनी और भारत के बारे में दिए गए उसके विवरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उसे देश से निकाल निकाला दिया गया था, निकाला यहाँ पे कर लीजिए इसको, निकाला दिया गया था और दस साल भारत में रहने वाल रहने का आदेश दिया गया था। उसके अनुसार अस्पृश्य जातियों के लोग चारों जातियों के गांव और शहरों के बाहर ही रह बाहर बाहर ही रह सकते थे, उनको गांव के अंदर आने की अनुमति नहीं थी। ग्रहण की सच्ची प्रकृति के बारे में उसने ब्रह्मगुप्त के दृष्टिकोण का समर्थन किया है। उसके अनुसार हिंदू सोचते हैं कि उसके देश जैसा कोई और देश और उसके धर्म जैसा कोई धर्म नहीं है। तो उसको देश निकाला, देश से निकाल के उसको भारत भेजा गया था कि भारत आएगा, और भारत किसके साथ आता है? वो भारत आता है महमूद ऑफ गजनी के साथ। तो महमूद ऑफ गजनी के साथ ये भारत आता है और यहाँ पे आके वो संस्कृत के जितने भी वेद पुराण हैं उनका अध्ययन करता है। पहला मुस्लिम है जो संस्कृत सीखता है, भारत में आके वेद पुराणों का अध्ययन करता है। तो पहला स्टेटमेंट तो ऐसे ही सही है। अस्पृश्य जातियों का उल्लेख करता है, मैंने आपको इससे पहले बताया था कि वो गुप्त संवत के बारे में भी बताता है और भी बहुत सारी जानकारी देता है। इसीलिए इसकी जो किताब है किताबुल हिंद, और इसको हम तारीख हिंद भी बोलते हैं, इसीलिए इसको ग्यारहवीं सदी के भारत का आईना बोला गया है। उसका रीज़न यही है कि भारत के अंदर जो सामाजिक स्थिति है उसके विषय में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी देता है, क्योंकि ये बाहर का है तो इसलिए इसने जो विवरण दिए हैं उसको आप बायस भी ज़्यादा नहीं बोल सकते। और इसने क्योंकि मूल भाषा का भी अध्ययन किया है बहुत अच्छे से, इसलिए इसने बहुत ही डीप में बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनाने के बाद इस पूरी किताब को लिखा है। जो थर्ड स्टेटमेंट है, ग्रहण की सच्ची प्रकृति में उसने ब्रह्मगुप्त के दृष्टिकोण का समर्थन किया, ये गलत है। इसने ब्रह्मगुप्त के दृष्टिकोण का विरोध किया है। इसने उसके अनुसार हिंदू सोचते हैं कि उनके जैसा कोई देश नहीं है और उनके जैसा कोई धर्म नहीं है, एकदम सही बात है। और ये ये भी बोलता है कि हिंदुओं को इतिहास लेखन की कला नहीं आती, उनसे जब इतिहास के विषय में, उनसे जब किसी घटना के विषय में कुछ भी पूछो तो वो मनगढ़ंत कहानियां सुनाते हैं, इधर उधर की बातें करते हैं और तारीख और तिथि और जो तथ्य है उसके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। तो ये भी एक इसका स्टेटमेंट है। अब थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन किताबुल हिंद के बारे में बताता हूँ आपको। इसको इसने जो लिखा था मूल भाषा वो थी अरबी, अरबी भाषा में इसने लिखा था और इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन, कई बार ट्रांसलेशन पूछ लिए जाते हैं, इंग्लिश ट्रांसलेशन किसने किया है, तो वो किया है एडवर्ड सचाऊ। एडवर्ड सचाऊ ने किया इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन। लगभग ग्यारह सौ पन्ने की किताब है, काफ़ी मोटी थी और बहुत ज़्यादा इसमें विवरण दिया गया है भारत के समाज के बारे में, सती प्रथा के बारे में इसने विवरण दिए हैं और भी बहुत सारे विवरण दिए हैं जिसमें एस्ट्रोलॉजी भी है और मैथमेटिक्स के ऊपर काफ़ी इसने विवरण दिए हुए हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है इतिहास के स्टूडेंट के लिए। तो इसी के साथ दोस्तों मैं अपना ये लेक्चर आज का समाप्त करता हूँ बीस क्वेश्चन के साथ। आगे हम और भी प्रश्न को डिस्कस करेंगे जैसे जैसे मैं और भी लेक्चर लेके आऊँगा। तो मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।